सबको जय यीशु की। प्रभु क्रिस्त में प्यारे भाइयों बहनों, नव जीवन का संदेश इस शीर्षक के अंतर्गत प्रतिदिन ईश्वर का वचन सुनने के लिए, उसकी व्याख्या करते हुए उसको ग्रहण करने के लिए और उस वचन के अनुसार जीवन बिताने के लिए मैं आप सभी लोगों का हार्दिक स्वागत करता हूं। जुलाई की चार तारीख है आज के दिन में। आज के दिन में प्रभु का वचन हम सबों को बताता है, जीवन के इस यात्रा में बहुत प्रकार की दिक्कतें, समस्या, आंधी, तूफान आएंगी, लेकिन एक बात, बहुत ही खास बात प्रभु हमारे सामने रखता है, जब तक हम लोग प्रभु के साथ हैं और जब प्रभु हमारे साथ है, हमारे जीवन रूपी नैया, जीवन रूपी किश्ती नहीं डूबेगी। भले आंधी आए, भले तूफान आए, लेकिन जीवन रूपी किश्ती नहीं डूबेगी। ये ठोस संदेश आज के दिन में प्रभु हम सबों के सम्मुख रखना चाहता है। जैसे कि हम लोग पढ़ते हैं संत मत्ती का सुसमाचार अध्याय आठ प्रसंग तेईस से सत्ताईस का प्रसंग में हम पढ़ते हैं, ईसा नाव पर सवार हो गए और उनके शिष्य उनके साथ हो लिए। वो सवार नाव पर हो हो लिए और उनके शिष्य उनके साथ हो लिए। ये बहुत ही बहुत ही ज़रूरी है भाइयों बहनों। इस दुनिया में जब हम लोग एक तीर्थ यात्री हैं, हम लोग स्वर्ग की ओर यात्रा कर रहे हैं और इस हमारी यात्रा में हमें यीशु के साथ होना, यीशु के साथ चलना बहुत ही ज़रूरी है। इसलिए पहली बात यहाँ पर हमें सीखने के लिए ये दी गई है, लोग शिष्य यीशु के साथ हो लिए, वो अकेले अकेले नहीं गए, अपने अपने रास्ते लेके नहीं गए, अपनी योजना के तहत नहीं गए, बल्कि यीशु के साथ वो यात्रा करने लगे। उनकी यात्रा यीशु के साथ थी। जब यीशु के साथ उनकी यात्रा प्रारंभ हुई तब क्या हुआ देख लीजिए। उस समय समुद्र में एक एक इतनी भारी आंधी उठी कि नाव लहरों से ढकी जा रही थी। इसका मतलब ये नहीं कि यीशु के साथ यात्रा शुरू की सब कुछ सही सलामत होगा, सब कुछ ठीक ठाक होगा, कोई दिक्कत नहीं आएंगी, कोई समस्या नहीं आएंगी। बहुत बार लोग इस बात को लेकर भी लोग बातचीत बातचीत करते हैं, अरे इतना प्रार्थना करने वाला, रोज चर्च जाने वाला, इसके जीवन में ऐसी तकलीफ क्यों आई, ऐसी परेशानी क्यों आई, ये बीमारी इसके जीवन में क्यों आई। देख लीजिए भाइयों बहनों, यहाँ पर यहाँ पर उत्तर ये है, यीशु के साथ <clears throat> रहने का मतलब ये नहीं है कि कोई तकलीफ, कोई परेशानी, कोई दिक्कत, कोई समस्या नहीं होगी, ऐसा नहीं है। प्रभु यीशु ने स्वयं अपने वचन के द्वारा ये कहा है, जो कोई भी व्यक्ति मेरा अनुसरण करना चाहे, यानी कि जो कोई व्यक्ति प्रभु यीशु का अनुसरण करना चाहे, उस व्यक्ति को तकलीफ उठाना है, कष्ट उठाना है, परेशानी को उठाना है, दुख को झेलना है। इसलिए प्रभु ने कहा आत्मत्याग करो, सबसे पहले प्रतिदिन अपना क्रूस उठा के मेरे पीछे हो लो। यह है निमंत्रण। इसलिए इस बात को स्पष्ट तरीके से हमें समझना बहुत ही ज़रूरी है भाइयों बहनों। इसलिए प्रभु यीशु अपने शिष्यों के साथ चले और शिष्य प्रभु के साथ चले, और वो यात्रा आसान नहीं थी, कठिन यात्रा थी। एकाएक अचानक भारी आंधी आंधी उठी कि नाव नाव लहरों से ढकी जा रही थी। यानी कि जीवन यात्रा में, जीवन यात्रा में आंधी आई, तूफान आया। हमारे इस यात्रा में, इस दुनिया में जब हम जीवन बिताते हैं, विरोध की आंधी, नफरत का तूफान आ, हमारे जीवन में आ सकता है। विरोध की आंधी और नफरत की तूफान आ सकता। आप भले अच्छा काम कर रहे हो, नेक काम कर रहे हो, उसके बावजूद आपके पैर खींचने वाले, आपके जीवन में बाधा डालने वाले, आपका नाम खराब करने वाले, आपके ऊपर उंगली उठाने वाले, आपके ऊपर टिप्पणी करने वाले हर कदम कदम में लोग मिलेंगे। लेकिन हिम्मत मत हारना, घबराना मत। यीशु हमारे साथ हमारे जीवन यात्रा में। इस बात का एहसास अपने दिल में गहरा एहसास के साथ हम आगे बढ़ें, इसलिए हम कभी डूब नहीं पाएंगे। हमारी किश्ती डूबेगी नहीं, हमारी नाव डूबेगी नहीं, हम आगे बढ़ पाएंगे क्योंकि यीशु हमारे साथ है। आगे प्रभु का वचन कहता है, परंतु ये सातों सो रहे थे, शिष्यों ने पास आकर उन्हें जगाया और कहा, प्रभु हमें बचाइए, हम डूब रहे हैं। जब ऐसे परिवेश में वो गुजर रहे थे, तब शिष्यों ने क्या किया, यीशु के पास गए, यीशु से अपने, यीशु के हाथों में अपनी परेशानी सौंप दी है, कहते हुए, प्रभु अब हमारी बस की बात नहीं, हम डूब रहे हैं, we are sinking, not possible for us to control this situation. इसलिए प्रभु, प्रभु के हाथों में अपनी समस्या, अपनी प्रॉब्लम, अपनी दिक्कतें प्रभु के शिष्य ने प्रभु के हाथों में दे दी। प्रभु को जगा, यानी कि प्रभु को प्रार्थ, प्रभु के सामने अपना निवेदन प्रस्तुत किया, प्रार्थना की। इसलिए हमें क्या करना है भाइयों बहनों, जब हमारे जीवन में बीमारी आती है, विरोध आता है, तकलीफ आता है, पीड़ा आती है, परेशानी आती है, कोई, कोई हमारे, हमें तकलीफ देता है, हमारा नाम खराब करता है, हम प्रभु के पास जाएं, इधर उधर ना जाएं, प्रभु के पास जाएं, प्रभु से कहें प्रभु हम डूब रहे हैं, या फिर हमें दिक्कत हो रही है, हमें परेशानी हो रही है, हमें तकलीफ हो रहा है, मैं दुखी हूँ, मैं परेशान हूँ, प्रभु से कहें और प्रभु उस सिचुएशन पर अधिकार लेगा। यहाँ पर क्या हुआ, प्रभु के शिष्यों ने जब अपनी समस्या प्रभु के हाथों में सौंप दी है, कहते हुए कि प्रभु हम डूब रहे हैं, we are sinking, प्रभु ने तुरंत अधिकार लिया। तुरंत अधिकार किस पर लिया? हम समस्या क्या थी? आंधी की समस्या थी, तूफान की समस्या थी, पानी की समस्या थी, लहरें इतनी तेजी से आ रही थी, नाव पानी से भरी जा रही थी, और पानी और वायु बहुत ही शक्तिशाली ताकतें हैं अपने आप में। वायु और पानी बहुत ही शक्तिशाली ताकतें हैं, और ये विपरीत जब हुए, ये विपरीत हुए, आंधी में बदल गए, तूफान में बदल गए, और उसके साथ पानी आने लगा, और ये बहुत ही मुश्किल लगा प्रभु के शिष्यों को। अब बच पाना बहुत मुश्किल है, लेकिन इतने कठिन कठिनाई में जब वो गुजर रहे थे, जब प्रभु के हाथों में अपने सिचुएशन, अपने परि-, परिवेश उन्होंने समर्पित किया, प्रभु ने जब अधिकार लिया, प्रभु ने सबसे पहले आंधी को कहा शांत होने के लिए, आंधी, आंधी से कहा शांत हो जा, और समुद्र से कहा थम जा। पानी को और वायु का प्रभु ने आदेश दिया, पानी, पानी थम गई और आंधी शांत हुई। और जैसे ही आंधी और पानी शांत हुआ, तब प्र-, तो प्रभु ने अपने शिष्यों से कहा, अल्प विश्वासियों डरते क्यों हो? डर कब पैदा होता है? जब विश्वास का अभाव होने पर, कम होने पर, अल्प विश्वास होने पर, विश्वास, अ, कम होने पर डर, डर पैदा होता है। इसलिए प्रभु ने पूछा, अल्प विश्वासियों डरते क्यों? यानी कि तुम्हारा विश्वास मजबूत नहीं है, कमजोर है, इसलिए तुमको डर है, भय है, घबराहट है, तुम निराश हो जाते हो, बहुत जल्दी हताश हो जाते हो, मायूस हो जाते हो, क्योंकि तुम्हारा विश्वास बुलंद नहीं है, इसलिए तुम डरते हो। इसलिए पूछा प्रभु ने, अल्प विश्वासियों डरते क्यों हो? तब उन्होंने, तब उन्होंने उठकर वायु और समुद्र को डांटा और पूर्ण शांति छा गई। इस प्रकार वे लोग अचंभे में पड़ गए और बोल उठे, आखिर यह कौन है? वायु और समुद्र भी इनकी आज्ञा मानते हैं। जब प्रभु ने आदेश दिया, वायु को समुद्र को थम गया, शांत हो गई। और प्रभु के शिष्य सोचने लगे, आखिर यह है कौन? वायु और समुद्र और पानी को आदेश देने वाला और पानी और वायु इसकी बात मानने वाला यह व्यक्ति कौन है? प्रभु के शिष्य अचंभे में पड़ गए। प्यारे भाइयों बहनों, ये सुंदर वचनों के द्वारा प्रभु हम सबों से क्या कहना चाहता है। हम सभी इस धन-, धरती पर एक यात्री हैं, तीर्थ यात्री हैं, स्वर्ग की ओर हमारी यात्रा चल रही है। इसमें आंधी, विरोध की आंधी आएगी, नफरत के तूफान आएगा, अलग-अलग प्रकार से हमारे, अ, नाम के पीछे, अ, टिप्पणी करने वाले, हमारी पीठ पीछे बातें करने वाले, हमारी कहानी बनाने वाले, हमारे ऊपर, हमारे कार्यों पर उंगली उठाने वाले बहुत सारे लोग आएंगे। लेकिन हमें डरने की, घबराने की, अ, ज़रूरत नहीं है। हमारे साथ हमारा प्रभु खड़ा है। सारे सिचुएशन, सारे परेशानी, सारे प्रॉब्लम प्रभु के हाथों में दे दें प्रार्थना में हर दिन। अब प्रभु जब अधिकार लेगा, सब कुछ सही सलामत होगा। प्रभु हमें सुरक्षित रूप से हमें ले चलेगा उस प्रतिज्ञा देश स्वर्ग की ओर। इसलिए हम सबों को निराश होने की, हताश होने की ज़रूरत नहीं है। प्रभु हम सबों को संभालता है। प्रभु पर भरोसा रखें, प्रभु पर विश्वास रखें और प्रभु पर विश्वास करने वाला व्यक्ति प्रभु की महिमा देखेगा, प्रभु की महिमा करेगा। आइए हम सभी प्रार्थना करें। सर्वशक्तिमान पिता परमेश्वर, धन्यवाद देते हैं आज के सुंदर दिन के लिए, सुंदर वचनों के लिए। आपने अपने वचनों के द्वारा प्रभु हम सबों से बातें की हैं। वचनों के द्वारा प्रभु हम सबों को विश्वास में मजबूत होने के लिए बुलावा दिया, निमंत्रण दिया। हम आपको धन्यवाद देते हैं। तमाम प्रकार के हमारे कष्ट, पीड़ा, परेशानियों के बीच में प्रभु हम आपको पुकार पुकारने वाले बन सकें। प्रार्थना में मजबूत हमें होने के लिए हमें वरदान दे और उसके साथ साथ प्रार्थना के साथ हमारा विश्वास की मजबूती के लिए हम प्रार्थना करते हैं। प्यारे प्रभु जी, विश्वास का वरदान हमें प्रदान कर, जिससे कि प्रभु आपके बताए हुए मार्ग पर चलते हुए आपकी सच्ची गवाही हम सभी बन सकें। दुआ करते हैं उद्धारकर्ता यीशु मसीह के नाम से, आमीन।